हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं pronoun MCQ exercise. इस वीडियो में मैंने पर्सनल प्रोनाउन से संबंधित क्वेश्चन लिया है ताकि हम लोगों को ये पता हो पाए कि कहाँ पे सब्जेक्टिव केस का प्रयोग करते हैं, कहाँ पे ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग करते हैं, कहाँ पे पॉजिटिव एडजेक्टिव, कहाँ पे पॉजिटिव प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन हम लोगों का है these are notebooks. यहाँ पे मतलब कि ये उनकी नोटबुक्स हैं, यानी अभ्यास पुस्तिका है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, यानी कि करेक्ट प्रोनाउन आपका यहाँ पे क्या फील होगा। देयर का सब फॉर्मेट दिया गया है, ठीक है, दे, there, them, theirs. तो हम लोग जानते हैं कि जब भी कोई नाउन आता है तो इससे पहले एडजेक्टिव का यूज होता है। तो यहाँ पे पहला का ए करेक्ट हो जाएगा, these are their notebooks, यानी कि ये उनकी अभ्यास पुस्तिका हैं, ये सब जो। तो यहाँ पे पहला का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, देयर. दूसरा क्वेश्चन हम लोगों का है, देखिए खाली स्थान पहले दिया गया है went to Goa last month, मतलब कि यहाँ पे ही का फॉर्मेट दिया गया है। <clears throat> तो यहाँ पे क्या हो सकता है, ही हो सकता है, हिम हो सकता है, हिज हो सकता है। तो हम लोग जानते हैं कि वर्ब से पहले सब्जेक्ट का प्रयोग किया जाता है, सब्जेक्टिव केस। तो यहाँ पे आपका ही हो जाएगा, ठीक है, यानी कि he he went to Goa last month, यानी कि वह गोवा गए पिछले महीना, ठीक है, यहाँ पे ही हो जाएगा। तीसरा नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, you and खाली स्थान वर गुड फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए ये जो है सब ही का फॉर्मेट दिया गया है, मतलब कि ही का पोसेसिव एडजेक्टिव, पोसेसिव प्रोनाउन सब यहाँ पे लिखा गया है। तो करेक्ट आपका क्या होना चाहिए यही बताना है आपको। तो you and खाली स्थान यहाँ पे है। तो देखिए जब सब्जेक्ट के तौर पे यदि आपका प्रोनाउन एंड से जुड़ा है सब्जेक्ट के रूप में, तो जो दूसरा प्रोनाउन भी होगा आपका वो सब्जेक्ट के रूप में ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी कि you and ही दोनों सब्जेक्टिव केस में ही होगा आपका, सब्जेक्ट में रखेंगे तो। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आपका है यहाँ पे वर्ब। तो चलिए देखते हैं, तीसरा का सी करेक्ट हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, चौथा का देखिए यू ही एंड उसके बाद आर क्लेवर, यानी कि तुम, वह और मैं चालाक हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे तो हम लोग का यहाँ पे क्या होगा, कौन सा केस होगा, सब्जेक्टिव होगा, ऑब्जेक्टिव होगा। तो मैंने बताया आप लोगों को, यानी वर्ब से पहले जब सब्जेक्टिव केस के प्रोनाउन का यूज होता है, ठीक है, कोई नाउन या प्रोनाउन कोई भी हो, तो हमेशा सब्जेक्टिव केस का ही प्रयोग होता है। तो चौथा का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, I option, ठीक है, आई मतलब आई हो जाएगा। पाँच नंबर देखिए क्वेश्चन, it is. देखिए जब इट के साथ कोई लगाते हैं इम्फेसिस के लिए ये कहता है, मतलब जोर देने के लिए प्रयोग करते हैं इसका। जैसे तो यहाँ पे तो केवल नॉर्मल सेंटेंस है it is, तो यहाँ पे it is का क्या होगा, जब भी it is आएगा तो वहाँ पे सब्जेक्टिव केस का प्रयोग करना होता है। इसको कॉन्सेप्ट आप समझ लीजिए, इसका यही समझ लीजिए, रूल समझ लीजिए आप लोग कि it is के बाद जब भी हम लोग यूज करेंगे तो सब्जेक्टिव केस का ही प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो पाँच नंबर का ए सही हो जाएगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, उसी का फॉर्मेट का है, it is who has stolen my purse. ये जो it is है मतलब ये एम्फेसिस करने के लिए, मतलब जोर देने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो जहाँ भी it is आए उसके बाद सब्जेक्टिव केस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिक्स के बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। It is ही, यानी कि who has stolen my pen, यानी कि यह वही है, ठीक है, यह वही है जो मतलब मेरी कलम चुराई है। तो यहाँ पे जब it is आए तो हम लोग it is के बाद सब्जेक्टिव केस का ही प्रयोग करना होता है। तो यहाँ पे सिक्स का बी करेक्ट हो जाएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, it is who have helped you, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सब्जेक्टिव केस, यहाँ पे सब आई का ही सब फॉर्मेट है, आई मी माई। तो हमेशा मतलब ये दिया गया है आपको चेक करने के लिए कि आपका पकड़ कितना है। तो यहाँ पे हम लोग जब जानते हैं कि it is के बाद सब्जेक्टिव केस का ही प्रयोग होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आई, यानी सात नंबर का सी करेक्ट हो जाएगा। इट इज़ आई, आई आपका सब्जेक्टिव केस है, बाकी आपका ऑब्जेक्टिव है, ये पोसेसिव एडजेक्टिव है, ये पोसेसिव प्रोनाउन है, तो ये तो होगा नहीं। आठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, माई ग्रैंड फादर टोल्ड, अब यहाँ पे खाली स्थान अ स्टोरी, तो यहाँ पे प्रोनाउन भरना है करेक्ट, क्या होगा मेरा। तो देखिए ये क्या है, वर्ब है, और वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है, ये बात पता है आपको, नहीं पता है तो जान लीजिए। वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट आना तय है, तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग होगा। तो माई ग्रैंड मदर, उसके बाद सब आई का ही फॉर्मेट दिया गया है, आई माई माइन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसमें ऑब्जेक्ट क्या है आपका, डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, मी हो जाएगा आपका। नाइन नंबर, I teach, मतलब मैं सिखाता हूँ, मैं पढ़ाता हूँ। अब यहाँ पे क्या होगा आपका, ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देम, देम क्या है, ऑब्जेक्टिव केस है, बाकी आपका ये देयर क्या है, पोसेसिव एडजेक्टिव है, there possessive pronoun, और ये सब्जेक्टिव केस है। तो ये हमारा नौ नंबर का ए करेक्ट हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, दस नंबर क्वेश्चन है, my father forbade you and खाली स्थान to play in the sun, यानी मेरे पिता ने मना किया तुमको और मुझको, मतलब धूप में खेलने के लिए मना किया वो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या भरेंगे हम लोग, सब्जेक्टिव केस भरेंगे कि ऑब्जेक्टिव केस भरेंगे। तो देखिए यहाँ पे वर्ब आपका मिल गया है, वर्ब के बाद यहाँ पे ऑब्जेक्ट है आपका ये। तो जब दो ऑब्जेक्ट एंड से भी जुड़े रहेंगे तो हम, तो भी हमारा ऑब्जेक्टिव केस ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे यू हो जाएगा। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे किसको करेंगे, यहाँ पे मी का करेंगे प्रयोग, मी, यानी दस नंबर का बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यानी कि आपको और मुझको खेलने के लिए मना किया धूप में, ठीक है। यहाँ पे इलेवन नंबर क्वेश्चन है आपका, द प्रिंसिपल, द प्रिंसिपल अलाउड खाली स्थान and me to take rest in the common room, यानी प्रिंसिपल ने अनुमति दी। अब यहाँ पे दिया गया है उसको और मुझको, तो यहाँ पे क्या भरेंगे, सी भरेंगे, हर्ष भरेंगे, हर भरेंगे। तो यहाँ पे देखिए अलाउड के बाद हमेशा क्या होगा आपका, ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग किया जाता है। तो ऑब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा, ग्यारह का सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, सॉरी हर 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 हो जाएगा या, ठीक है, हर यानी कि ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग हर है यहाँ पे, तो हर एंड मी। और बारह नंबर क्वेश्चन आपका देखिए, मोनी एंड खाली स्थान go to college every day, यानी मोनी देखिए यहाँ पे एक नाउन है और यहाँ पे एंड के बाद प्रोनाउन का यूज करना है, तो हमेशा क्या होगा यहाँ पे सब्जेक्टिव केस का ही प्रयोग होगा। तो सब्जेक्टिव केस क्या होगा आपका यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, Moni and I go to college every day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।